कि जंता पार्टी के पूरव MLC श्रीविक्तरम नदावाजी का एक वीडियो वाइरल हुआ है उसी सिल्सले में आप आज आप सबको यहां ने कश्ट दिया है कि आपता नहीं किस्से में थे जहां किसी के उक्सावे में आके बड़ी जल्द बाजी में उन्होंने एक क्रेश कांफरेंस की है और उस प्रस कांफरेंस में वो बाद कम कर रहे थे गोलियाँ ज़्यादा चला रहे पतानी कारण पीछे क्या था क्रेशर का इशू यहां के दो तीन चार वर्षों से चल रहा है कुछ बात इलीगल माइनिंग की है वो कारण थे जा सरकार ने इलीगल माइनिंग बंद की है वो फरस्टेशन थी पर जो भी कारण थे आज उन्होंने एक बड़ी जल्द बाजी मे प्रैस कांफेंस की और उसमें हमारे आफिस पर भी रोप लगाया है और इसीलिए यह कर रहे हैं यह अरोप उन्होंने किन तत्यों पर अधारित लगा यह उनको पता होगा प्रतु कोई अगर उनके पास सबूद है तो अगले 24 घंटे के अंदर उनको प्रेस में पबिक में आके उन सबूत को लेके आना चाहिए नहीं तो जैसे के मंत्री जी ने भी कहा है क्योंकि वो हमें का केस हमारी तरफ से बनता है 24 गंटे के अंदर अंदर उनको ये सफाई अपने पब्लिक पे देनी चाहिए जान तो वो सबूत लेके आए जान फिर पब्लिक लिए माफिब भांगे नहीं तो एक करोड़ बे का हरास्मेंट जो है वो लगातार की जा रही है और पार्टी में कई ब्लैक शिप्स हैं जो इस प्रकार के एक्टिविटीज में वाल्व हैं वह खुद पार्टी के पराने जो लीडर है ऐसे में सर उनका आरोप लगाने के पीछे क्या वज़ाशन की यही बात है कि वह थां कि प्रयास कर रहे हैं मांकि अगर अगर अपना ये बात पहले कर गई है तो किसे की है वो किसी का नोने belong ने लिया ऐनकि पॉलब कि अगर किसी से बाद की तो उसका नाम लें किस वीक्ति से इस विशे के बेट रुख रज़ता हुई हमारी हुआ में को जानकारी नहीं है कि यह तरह की भाफशा उनके दौरा इस्तिमाल की इस पर चैनता परटी के नेता बाकी नेता उनकों कि अगर किसी का दुश्मन मी हास्पिटल में हो तो उसके बारे में ऐसा तो हम कभी नहीं कहें कि वह हास्पिटल में हैं और आप हस्पिटल से कभी वापिस ना ऐसा मुझे अच्छी जान बचान है और मैंने कभी अपक्षा नहीं की थी कि विक्रम अदावा जी ऐसा स्टेटमेंट देंगे कि हास्पिटल में वापिस ना हैं ऐसे अप शब्द उनके मुझे मुझे नहीं लग रहा अच्छे लगे किसी को भी अच्छे नहीं उठाते हैं कई प्रेशर का सामना तमाम लोग कर रहें वह सुनने के लिए यहां पर आज नहीं है अब यह तो डिपकाम भी बता सकते हैं क्यों उनको फोन कितनी वार गया क्यों नहीं उठाया क्योंकि आज आप सब जानते हैं कि करोना सारी स्टेट क्या पूरा भारत जूज रहा इसमें और यह जो सब लोग इन लोगों में इन चीजों में इन वाल्ड हैं मैं उसकी तरफ से सफाई नहीं दे रहा परंतु फिर भी इसा बताया जिश्किये थे कि इसकी है यह जो लीगल पनेल्टी उनमें लगी है उस विशे में ना तो मुझे पूरी जानकारी है कि किस अधार पे लेगल लगी है यह जानकारी तो वह विक्तरण दावे जी दे सकते थे प्रेस कांफरंस में दे सकते थे कि मुझे पनेल्टी जो इलेगल लगी यह तो इस तरह से इलेगल है इसकी लिगल लेगल्टी के बारे में ज़्यादा जानता नहीं परंतु उनको ही यह सफाई देनी है आए आव से सहमत हों कि जोटि जनता पार्टी हमेशा क्योंकि मैं भारती जनता पार्टी का शिपायी हूं और इसलिए दावे यह साह के स्क्क्रों करें मैं आगे ऐसा करें में और इसमें वह फैसा करें दिन बर की सबी खबरों के लिए सब्सक्राइब कर दीजे हमारी ओफिशल चैनल को और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजे ताके आप हो सके हर खबर से वाकिफ